शेयरों पर असर हो रहा है और बताने के लिए हमारे साथ पूजा त्रिपाठी हैं। पूजा, बताइए।
जी, खबरें और नतीजे लगातार आ रहे हैं इस वक्त। कुछ अहम खबरें जो हैं उसमें सबसे पहले नजर रखिए वेदांत फैशन पर। यहाँ पर प्रमोटर रवि मोदी ने फैमिली ट्रस्ट ने कंपनी का 9.88 परसेंट हिस्सा बेच दिया है और अब प्रमोटर और प्रमोटर ग्रुप की जो हिस्सेदारी है वो घटकर 84.8 से घटकर अब 75 परसेंट हो चुकी है। तो ये एक अपडेट आ रहा है वेदांत फैशन में, हमने आपको सुबह ही इसकी जानकारी दे दी थी। उसके बाद स्टॉक करीब आधा परसेंट से ज्यादा की मजबूती के साथ कारोबार कर रहा है। आगे बढ़ते हैं और Escorts Kubota भी आज फोकस में है। कंपनी 1 जून से 2023 से ट्रैक्टर की कीमतें बढ़ाएगी और लागत बढ़ने के कारण ये फैसला कंपनी ने लिया है। हालांकि स्टॉक में इस खबर का ज्यादा कुछ रिएक्शन नजर नहीं आ रहा है। Spicejet में खबर आई है 15 जून तक 4 विमानों को फ्लीट में शामिल करने का लक्ष्य है और हम आपको बता दें कि कंपनी के 25 विमान अभी भी ग्राउंडेड है। इस वक्त अभी स्टॉक फ्लैटिश कारोबार कर रहा है, लेकिन जब ये अपडेट आया भारी गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिली थी। कुछ नतीजों पर फोकस करें तो Ttk health care के नतीजे आए थोड़ी देर पहले आए 159 करोड़ से बढ़कर 180 करोड़ की कंपनी ने घोषित की। कामकाजी मुनाफा 5 करोड़ से बढ़कर 15 करोड़ का आया है और मार्जिन में भी शानदार ग्रोथ देखने को मिली। स्टॉक में इस वक्त 3 परसेंट की मजबूती देखने को मिल रही है। Dream folks के भी नतीजे आए और जो मुनाफा है वो आ, करीब 9 करोड़ से बढ़कर 25 करोड़ का कंपनी ने पोस्ट किया। आय 99 करोड़ से बढ़कर दो करोड़ की आय कंपनी की। शानदार जंप हर फ्रंट पर और जिसके चलते हम करीब 5 परसेंट की मजबूती Dream folks के नतीजों में आ, के स्टॉक में हम देख रहे हैं। Bajaj Electricals ने भी अपने नतीजे घोषित किए और इसमें आय 1334 करोड़ से बढ़कर 1490 करोड़, मार्जिन में भी अच्छी बढ़त और मुनाफे के फ्रंट पर भी हम अच्छी ग्रोथ देख रहे थे। Bajaj Electricals के भी नतीजे आने के बाद एक हल्की तेजी इस, इस स्टॉक में देखने को मिली है। इसके अलावा TVS srichakra, ये कुछ स्मॉल कैप कंपनियों के नतीजे आए इस बीच और आय में 670 करोड़ से बढ़कर 683 करोड़ के नंबर्स आए हैं। इसके अलावा मार्जिन में अच्छी बढ़त आई, 3.7 परसेंट से बढ़कर 7.9 परसेंट के आए, लेकिन स्टॉक में इस वक्त दबाव देखने को मिल रहा है। आ, कुछ फंड एक्शन भी हुए हैं जिसकी की डिटेल्स कल पता चलेगी, लेकिन रिएक्शन स्टॉक में हमने देखा। Motherson Sumi देखिए दो परसेंट ऊपर है, करीब एक करोड़ शेयरों के यहाँ पे काफी सारी ब्लॉक डील्स होते हुए दिखाई दी, जिसके चलते दो परसेंट की मजबूती है इस वक्त। और max healthcare में भी करीब 38 लाख शेयरों के आ, काफी सारे सौदे हुए हैं max healthcare में, और उसके बाद आ, हल्की मजबूती के साथ max healthcare का स्टॉक भी कारोबार कर रहा है। तो ये कुछ फंड एक्शन हुए हैं। एक और अपडेट आपको दे देते हैं यूनिकेम लैब से जुड़ा, यहाँ पर भी थोड़ी देर पहले कंपनी के नतीजे आए, नतीजे के बाद एक स्पाइक नजर आया। आय 370 करोड़ से बढ़कर 402 करोड़ की आई है। घाटे से मुनाफे में आ चुकी है कंपनी, लेकिन मार्जिन के फ्रंट पर देखेंगे तो नंबर्स कमजोर नजर आ रहे हैं, जिसके चलते यूनिकेम लैब का शेयर इस वक्त फ्लैटिश कारोबार कर रहा है। तो ये बाजार खुलने के बाद कुछ अहम खबरें हमने बताई, जिसके चलते कुछ कुछ स्टॉक्स में एक अच्छा एक्शन दिख रहा है खबरों की वजह से।
प्रिया पूजा, ये पूरी लिस्ट हमारे सामने रखने के लिए कौन सी खबरें आई हैं बाजार खुलने के बाद, कौन से स्टॉक्स इसको लेकर फोकस में हैं। पर पूजा की लिस्ट में एक स्टॉक था Motherson Sumi Wiring, जिसके नतीजे हालांकि दो दिन पहले आए थे, नतीजे अच्छे आते हुए दिखे, बट आज जो पूजा हाईलाइट करी है कि यहाँ पे कुछ बड़े सौदे भी हुए हैं। साथ ही साथ दूसरा पॉजिटिव ट्रिगर यहाँ पे ये है कि जेपी मॉर्गन ने यहाँ पे कवरेज शुरू किया है खरीदारी की राय के साथ, उन ओवरवेट रेटिंग के साथ, माफ़ कीजिएगा, उन्होंने कवरेज की शुरुआत की है और पचानवे रुपए का इन्होंने लक्ष्य रखा है। आ, और अगर हम देखें तो यहाँ से एक काफ़ी अच्छी अपसाइड देख रहे हैं। सुमित, एक बार आपसे समझना चाहेंगे कि कैसे देख रहे हैं आप इस पर्टिकुलर काउंटर का चार्ट, क्या यहाँ से और भी तेज़ी बढ़ सकती है इस, इस शेयर में?
देखिए, पिछले आठ से दस सेशन से स्टॉक बोलेंगे तो एक कंसोलिडेशन फेस में चल रहा है, लेकिन अपने एक प्रीवियस रेजिस्टेंस तो जो अब सपोर्ट की तरह काम कर रहा है 54, तो यहाँ पे स्टॉक वो ब्रेक नहीं कर रहा है। तो जब तक अगर किसी के पास ऑलरेडी होल्डिंग है तो आप 54 के स्टॉप लॉस के साथ बिल्कुल खड़े रहिए। दो सेशन, दस एक सेशन पहले काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ जो ब्रेकआउट आया था वही लेवल्स को फॉलोअप मिल रहा है, तो बिल्कुल आप यहाँ पे एक फ्रेश बाय का भी इनिशिएशन कर सकते हैं। अपसाइड में हमें लग रहा है स्टॉक कहीं ना कहीं 62 और नेक्स्ट लेवल उसका आ सकता है 66, ये दो टारगेट रहेंगे, बिल्कुल आप बाय कीजिए।
यानी 54 के नीचे के का स्टॉप लॉस लगा ले और फिर 62 और 66 इन दो टारगेट के लिए आप यहाँ पर बाई कर सकते हैं Motherson Sumi पर, ये राय सुमित की। चलिए, लेकिन कुछ और।